हाई गाईस तो आप देख रहे हो महा को ये कितना अच्छे से कस्टमर के जो है गोधी में ब्याइटी है उनकी कमपनी को इंजॉय कर रही है क्यूट से बेबी को देख रही है तो इसको बहुत जादा खुशी होता है जब नहीं नहीं लोग आते हैं इससे मिलते है तो ये बह महां के बोर्डे का ड्रेस है जो कि मैंने सैंपल के लिए बुटीक में ही रखा है तो उनको ये ड्रेस बहुत जादा पसंद आया था तो वो ट्रायल के लिए जो है इनको पहना दिया है और इन्होंने मुझे बहुत ही युनीक पैटन दिया है बहुत अलग पैटन है और ज लाउन में हमें सारे अनिमल्स को हैंड लग में बनाना है तो यह बहुत इंट्रस्टिंग होगा आपको भी देखने के लिए और यहां पर यह जो है कपल ड्रेश बनके रेडी है जो की रेसप्शन के लिए बना हुआ है ब्राइड के I know आपको लगता होगा कि ब्राइड के अग्वाडिंग यह थोड़ा सा सिम्पल होगया लेकिन सबकी चोईस एक जैसी नहीं होती है किसी को बहुत सिम्पल एंड सोबर चाहिए होता है किसी को बहुत ग्रांड चाहिए होता है और यह कस्टमर की जो है requirement थी कि इनको अपने गाउन में जो है flower, leaf ये सब कुछ भी नहीं चाहिए simply इनको जो है lines चाहिए थे अपने गाउन पे जो है इन्होंने एक reference picture दिखाया था तो उसी का हमने जो है same copy किया और यहाँ पे इनका जो है trial हो गया है दोनों customer, दोनों जो couple है वो बहुत जादा मतलब खुश है satisfied है तो यहाँ पे इनका जो है trial हो गया आगे में मैं आपको एक tuning dress दिखाऊंगी जो की baby boy and baby girl का है तो इस gown के बारे मैं खड़ा मैं बात करूंगे इस gown को बनने में जो है almost एक महीना लग गया guys तो इसमें जो है बहुत जादा महनत लगी क्योंकि यह gown जो है पूरा handwork में बना हुआ है और महा के लिए मैंने एक cycle order किया था जो की आज आ गया है और महा जो है बहुत जादा खुश है अपने नए cycle पे बैठके और यह रहा twinning dress जो आज ही बनके ready हो गया है यह baby girl का है और यह baby boy का है जिसमें भी buttons लगाने सिर्फ बाकी है जो कि आज ही इनको जो है dress deliver करना है तो आज के लिए इतना ही तो यहाँ पे मैं अपनी वीडियो को end करती हूँ और आपको मेरी वीडियो अच्छी लेगी तो please like, share and subscribe मिलते हैं अगली वीडियो में, bye bye